सभी को नमस्कार। <clears throat> आज जो मैं वीडियो लेके आया हूँ एक इशू आजकल बहुत ज़्यादा लोगों में चल रहा है upgradation के ऊपर। जैसा कि आप सबको मालूम होगा कि हमारे जो Group C में जो हायर पोस्ट जो कैटेगरी है forty six hundred level seven, उसके अंदर एक upgradation आया हुआ है और सभी लोग जानने को उत्सुक हैं कि क्या है इसमें, पॉलिसीज़ क्या हैं। मैंने सोचा थोड़ा सा इसके ऊपर डिस्कशन कर लिया जाए। डिस्कशन करने से पहले मैं एक बात क्लियर कर दूँ कि इसमें जो भी मैं बात बोल रहा हूँ ये मैंने इसको पढ़ा है, अभी आपके सामने पढ़ूँगा, और जो भी व्यूज़ है ये मेरे पर्सनल व्यू हैं, इसका ऑफिशियल इसको ना माना जाए। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं कि रेलवे बोर्ड ने R B one fifty five by two thousand twenty two, एक सौ पचपन बटा दो हज़ार बाईस के नंबर से लेटर निकाला है। <clears throat> Subject है upgradation of pay section in certain cadres. Certain cadres मतलब कुछ cadres में ही इन्होंने upgradation की बात की है। स्टार्टिंग बोल रहे हैं कि consequent upon approval conveyed by Ministry of Finance vide their ID note number जो भी बताया हुआ, President has now accorded his approval for upgradation of pay structure of certain Group C cadre of Ministry of Railway. Detail in the list enclosed as Annexure 1 in the following manner. इसमें क्या गया कि फाइनेंस मिनिस्ट्री के अप्रूवल के पश्चात राष्ट्रपति महोदय ने जो है हमारे सर्टेन Group C cadre में जो है upgradation को मंजूरी दी है, जो कि निम्नानुसार है। पहला है upgradation of 50% post in level 7 GP 46 Group C है to level 8 in Group C, यानी 50% पोस्टेज जो है आपकी 4600 में है वो अपग्रेड होके लेवल 8 में जाएगी, उसको भी Group C बोलेंगे यहाँ पे। फर्दर upgradation जो है, जो 50% है आपकी जो अपग्रेड होके लेवल 8 में आई है वो लेवल 9 में जाएगी on non functional basis after 4 years of service in level 8। यानी कि सबसे पहले जो है लेवल 7 में जो भी कैडर है, मान लीजिए 100 का कैडर है, 100 में से फिर 50% यानी 50 पोस्टें जो है वो लेवल 8 यानी कि जीपी 48 में जाएगी। 4 साल बाद नॉन फंक्शनल बेसिस में जो 50% ऊपर गई है उस 50% का भी 50% यानी 25% हम निकालें तो 25% जो है अगर 100 का कैडर है तो वो लेवल 9 में जाएगी। Modalities governing above upgradation और एनक्लोजर, इसमें जो भी तौर तरीके हैं मोडालिटीज जो रहेगी वो एनेक्सर 2 में बताया गया है। ये फाइनेंस डायरेक्टरेट के कंकरेंस से जारी हुआ ये लेटर। इसमें जो कैटेगरीज बताई है, list of categories cover under upgradation, ये अलग अलग डिपार्टमेंट की बताई हुई है। टोटल इसके अंदर आपको बता दूं मैं आपको 46 कैटेगरी इन्होंने इन्वॉल्व किया है अलग अलग डिपार्टमेंट की, वो आप उसको आप दे सकते हो, सिविल, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, अलग सब डिपार्टमेंट की, और ये कैटेगरी इन्होंने बताई हुई है।
मोडालिटीज बताइए annexure two. Date of effect hereunder refer to as cut off date. Cut off date बताइए this upgradation will be this upgradation will be effective from एक बारह दो हज़ार बाईस, यानी एक बारह से लागू होगा upgradation. While determine the 50% of the strength for benefit of granting the upgradation, sanction cadre strength on 30/11/2022 will be taken into consideration. यानी कि जो भी इस जो स्कीम जो लागू होगी उसके तहत जो अपग्रेडेशन देने की प्रक्रिया है वो एक बारह से लागू होगी। उसके लिए जो कैडर स्ट्रेंथ जो है पकड़ा जाएगा वो तीस ग्यारह बाईस का जो भी कैडर होगा हमारा उसको ले, लिया जाएगा अकाउंट में। The benefit of upgradation will be restricted to the person who are in service on the cut off date. तो बेनिफिट उन्हीं को मिलेगा जो उस कट ऑफ डेट को रेलवे में थे। आगे चलते हैं phase of implementation of above order. Phase one में बताया है कि on cut off date in the phase first phase only 50% post of the cadre strength to be upgraded from level seven to level eight. यानी पहला जो फेज है <coughs> सॉरी फर्स्ट स्टेज में आपको सिर्फ लेवल जो 50% पोस्टें ही लेवल एट में लेके जानी है, ये बता दिया इसके अंदर 50% जो है छियालीस सौ से अड़तालीस सौ में। फेज टू में further upgradation of the 50% post of level eight to level nine group C on non functional basis after four years. यानी आगे की जो पोस्टें जो अपग्रेड होगी पचास परसेंट, यानी कि जो अड़तालीस सौ में जो पोस्टें हैं कैडर है आपका पचास का, उस पचास का फिफ्टी परसेंट यानी ट्वेंटी फाइव पोस्टें जो है वो चार साल के बाद नॉन फंक्शनल बेसिस पर उसको हम चौपन सौ लेवल नाइन में लेके जाएँगे। लेवल टेन नहीं है बता दूँ, लेवल नाइन है, लेवल नाइन में लेके जाएँगे। फिर उसके बाद पोजीशन जो बनेगी वो ऐसी होगी, लेवल सेवन में अगर सौ का कैडर था आपके पास टोटल, तो सौ में से आपके पचास पोस्टें जो आपकी लेवल सेवन में रहेगी, लेवल एट में ट्वेंटी फाइव और लेवल नाइन में ट्वेंटी फाइव। ये आपका जो है परसेंटेज रहेगा डिस्ट्रीब्यूशन जो है। In any case after four years the total number of post in level eight and level nine will not be more than fifty percent of the total cadre. मतलब कभी भी जो है लेवल एट और लेवल नाइन की दोनों पोस्टों को मिला के मिलाएँगे जब, तो इससे पचास परसेंट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ये एक बात बोल रहा है आप। Annual review of the scheme after the cutoff date, annual review of the scheme to be taken on 1st July of every year. यानी कि मेरा ये मतलब है इंटरप्रिटेशन ये है कि अभी एक बारह को ये स्कीम चालू हुई है, फिर एक जुलाई को हर साल, यानी मेरे ख्याल से दो हज़ार तेईस को कैडर रिव्यू होना चाहिए। और cadre review, annual cadre review मेरे हिसाब से कि दिसंबर एक एक दिसंबर से तीस जून के बीच में अगर किसी वजह से उस कैडर में पोस्टें बढ़ रही है घट रही है, तो फिर वो परसेंटेज के हिसाब से उसको वापस रीडिस्ट्रीब्यूट करना पड़ेगा आपको। कैडर को इस तरह सेट करना पड़ेगा आपको कि पचास परसेंट आपको यहाँ आ जाए और बाकी पच्चीस पच्चीस परसेंट आ जाए। ये हर जुलाई को फिर आपको एनुअल कैडर रिव्यू करके कैडर को आपको एडजस्ट करना है इस रेशियो में। इसको बोलते हैं cadre annual cadre review.
मैचिंग सेविंग बताया, जैसे कोई भी स्कीम होती है, आपका रिस्ट्रक्चरिंग है या अपग्रेडेशन में, ये जो है इसके बारे में मैचिंग सरेंडर की बात कही है, पढ़ देता हूँ। Entire scheme of upgradation is to be financially neutral proposition for working out the final financial implication and ensuring financial neutrality methodology prescribed under Ministry of Finance Department Expenditure O M number जो दिया हुआ दो हज़ार, मतलब इसके हिसाब से आपको कैलकुलेट करना है कि किस तरह का फाइनेंशियल इम्प्लीकेशन होगा, कैसे आप उसको न्यूट्रलाइज करेंगे। The method methodology of the adopted is explain as under. इसका मेथोडोलॉजी बता दिया है कि फाइनेंशियल इम्प्लीकेशन कैसे निकालते हैं। फाइनेंशियल इम्प्लीकेशन जो भी आपका लेवल है, लेवल जैसे अभी सेवन है अपना, तो लेवल सेवन का सेल वन, सेल टेन और फिर plus D A by two करके निकालेंगे। मैंने एक थोड़ा सा बना रखा है यहाँ पर, आपको ये बता देता हूँ। लेवल सेवन का ये आपका जो है सेल वन आपका चवालीस हज़ार है, ये कहाँ से आया मैं भी ये भी मैं आपको बता देता हूँ। सेल ये है आपका, तो लेवल सेवन का ये है चवालीस हज़ार नौ सौ इधर आया आपका, और फिर लेवल सेल का दस नंबर का ये आपका दस नंबर यहाँ आया, ये आपका है अठावन हज़ार छः सौ। यही चीज़ मैंने इसमें यहाँ बताई है, दस चवालीस हज़ार नौ सौ, अठावन छः सौ। सेल वन और सेल टेन का टोटल हम करेंगे तो ये इतना आ जाएगा आपका एक लाख तीन हज़ार। इन दोनों को जोड़ के फिर दो से डिवाइड करेंगे, मीन निकालेंगे इसका, ये निकल गया इक्यावन हज़ार सात सौ पचास। इसमें जो एक बारह बाईस को जो डी ए चल रहा था करंट डी ए थर्टी एट परसेंट, तो इसका इक्यावन हज़ार सात सौ पचास का डी ए निकालेंगे थर्टी एट परसेंट, ये आया उन्नीस हज़ार। दोनों को हम जोड़ देंगे ई प्लस एफ, ये ई और ई एफ है, तो टोटल आया है इकहत्तर हज़ार चार सौ पंद्रह और टोटल आपका फिफ्टी पोस्ट का ये आपका हो जाएगा पैंतीस लाख सत्तर हज़ार सात सौ पचास, ये आपका होगा। सिमिलरली फिर लेवल एट का भी निकालेंगे तो वही तरीका हो जाएगा आपका, सेल वन ये सेल टेन दोनों को जोड़ दिया, फिर इसमें डिवाइड कर दिया दो से, डी ए निकाल दिया और टोटल इतना परसेंटेज आएगा। और आपको मन डिफरेंस निकालना पचास पचास परसेंट का, तो ये आपका आ गया सैंतीस लाख में से पैंतीस लाख समथिंग जो भी माइनस करेंगे टोटल ये आपका आ जाएगा दो लाख सत्रह हज़ार तीन सौ पचास। और साल का निकालेंगे तो बारह से मल्टीप्लाई करेंगे आपको, तो ये आपके पूरे साल का मतलब एक साल का फाइनेंशियल एप्लीकेशन सौ पोस्ट हैं तो इसका आएगा। और तो ये मैंने जस्ट बता दिया। और सिमिलरली जब हम करेंगे लेवल वन का फाइनेंशियल निकालेंगे तो लेवल वन का लेवल अठारह सौ का लिए अठारह हज़ार और लेवल टेन इसका तेईस हज़ार पाँच सौ है, दोनों सेल को जोड़ेंगे तो इकतालीस हज़ार आएगा, डिवाइड करेंगे दो से मीन निकालने के लिए बीस हज़ार आएगा, डी हम इसका निकालेंगे और फिर टोटल इन दोनों को जोड़ेंगे तो ये आपका एक पोस्ट का वैल्यू निकलेगा। तो हम यहाँ पे थे, अब आगे बात कर लेते हैं, इसमें एक सौ पचपन चल लेते हैं। After working out the financial implication, the matching saving shall be effective from the post in level one. इसमें कहा गया है कि जो मैचिंग सेवन है, जो नॉर्मली तो आपका जो रिस्ट्रिक्शन आता था उसमें कोई पोस्ट सरेंडर कहीं से भी कर सकते थे, इसके अंदर ही कहा गया है कि जो मैचिंग सरेंडर जो इफेक्ट करनी है लेवल वन से ही करनी है of concern department. Before granting the benefit of upgradation to the cadre as per the revised percentage distribution post, तो मतलब डिस्ट्रीब्यूशन तभी करेंगे जो हम कैडर सरेंडर करेंगे। As illustration in the in this regard is enclosed annexure four. Annexure four में बताया हुआ है कैसे आपको मैंने निकालना है। If the department of and oblique railway are not able to provide the matching saving, the particulars particular category department will not be granted the benefit of operation till such time alternate solution is found with the approval of railway board. इसमें क्या है कि रेलवे और डिपार्टमेंट जो अगर किसी वजह से उनका पोस्टें नहीं सरेंडर करने को और मैचिंग सेविंग नहीं दे पा रहे हैं तो अपग्रेडेशन इम्प्लीमेंट नहीं होगा जब तक कि वो पर्टिकुलर रेलवे या डिपार्टमेंट जो है कोई दूसरा सॉल्यूशन उसका नहीं निकाल पाए और वो सॉल्यूशन के ऊपर के भी रेलवे बोर्ड का अप्रूवल चाहिए। While effecting surrender of post of equivalent financial value, the existing vacant post available in the category on cut-off date shall also be considered. Simple है कि भाई जब हम डिसाइड करेंगे कौन सा पोस्ट सरेंडर करना है तो जो भी पोस्ट वेकेंट पोस्ट है कट ऑफ डेट को उसको भी हम विचार करेंगे उसके ऊपर। Details of post surrender shall be intimated to board invariably, मतलब जो पोस्ट सरेंडर की जाती है बिना देरी किए इनवेरिएबली आपको बोर्ड को उसको सूचना करना है। Classification and designation, there will be no change in the nomenclature, designation, duties and responsibility and the classification post after upgradation and they will remain classified history. जो भी पोस्ट है उसका कोई क्लासिफिकेशन जैसे ई सी आई जो एच ओ ए क्लासिफिकेशन होता है वो उसका नामकरण डेजिग्नेशन किसी भी तरह से एस एस सी तो एस एस सी कोई परिवर्तन नहीं होगा। जस्ट लाइक एम एस सी भी जैसे हम देते हैं उस तरह का वो अपग्रेड हो जाएगा। और एम एस सी में सीनियरिटी नहीं मिलता आपको और उसको रेगुलर नहीं मानते हैं, लेकिन ये एक प्रकार से रेगुलर पोस्ट रहेगी, बट आपका कोई डेजिग्नेशन क्लासिफिकेशन कुछ चेंज नहीं होगा। Pay fixation benefit as per extant rule will be applicable. As per extant rule क्या है तो बता दूँ, हमारा सिक्स पे कमीशन से एक रूल आया था कि जब भी कोई कर्मचारी का प्रमोशन होता है तो सिक्स पे कमीशन में ये रूल था कि आइदर पे बैंड और ग्रेड पे चेंज होगा तभी मिलेगा। उससे पहले तो हाई रिस्पॉन्सिबिलिटी शोल्डर कर रहा है तो देने की बात कही थी, लेकिन सिक्स पे कमीशन और वो चीज़ अभी सेवन्थ में चल रही है कि जब तक पे बैंड या ग्रेड पे चेंज नहीं होगा तभी ग्रेड पे पे बैंड तो रहा नहीं, तो अभी जब भी, भी आपका लेवल चेंज होगा आपको पे फिक्सेशन बेनिफिट मिलेगा। और इस स्कीम में चूंकि लेवल चेंज हो रहा है और छियालीस सौ से अड़तालीस सौ में जा रहा है, अड़तालीस सौ चौवन जा रहा है, तो लेवल चूंकि चेंज हो रहा है तो ऑब्वियसली पे फिक्सेशन जैसे नॉर्मल हम सेवन पीसी में कर रहे हैं वैसा होगा इसमें। ये हमारे इसमें बताया हुआ एनेक्सर में कैसे फाइनेंशियल एप्लीकेशन निकालते हैं, तो इसमें बताया एवरेज जो पे सेल वन और, और सेल टेन एवरेज निकालना है इसका, average of pay of cell one and cell two of propose है, और फिर इसमें फिर डी ए जो है हमारा जुड़ जाएगा। तो हम सेल वन और सेल टू का दोनों को जोड़ के दो से डिवाइड करेंगे, फिर उसमें जो भी डी है करंट डी है अड़तीस परसेंट जो है वो आपको निकालने का तरीका निकाला था वो बताया इसमें। इसके बाद आगे चलते हैं, फाइनेंशियल एप्लीकेशन जैसे मैंने बताया था अड़तालीस सौ, ये अमाउंट सब देख लिए, यहाँ पे आपका इकहत्तर हज़ार चार सौ पंद्रह और सेम अमाउंट आपका यहाँ आ रहा है।
छब्बीस लाख आठ हज़ार, यही चीज़ मैंने निकाली है, छब्बीस लाख आठ हज़ार आपकी यहाँ पर आ रही है, छब्बीस लाख आठ हज़ार दो सौ सेम अमाउंट यहाँ पे आपकी छब्बीस लाख आठ हज़ार दो सौ यही अमाउंट आ रही है, बिल्कुल सेम मैंने निकाला हुआ, वही के वही कैलकुलेशन नहीं निकाली है। इसमें बताया हुआ कि किस तरह का मैचिंग सरेंडर निकालना है या पचास पोस्टें निकाली है, टोटल पोस्टें किया, पचास पोस्ट का ये आ गया पैंतीस लाख आ गया और ये सैंतीस लाख डिफरेंस निकाला तो दो लाख सत्रह हज़ार आया। सेम मेरा भी दो लाख सत्रह हज़ार यहाँ पर ये आ रहा था, दो लाख सत्रह हज़ार ये आ रहा था, ये सैंतीस लाख में से पैंतीस लाख मैंने किया समथिंग, तो एक ये दो लाख सत्रह हज़ार मल्टीप्लाई किया इसको बारह से, बारह महीने का हम निकालते हैं। कभी भी मैचिंग वैल्यू निकालता सरेंडर तो ईयरली बेसिस पे निकलता है, कभी भी मंथली बेसिस पे निकालते हैं, फिर उसको मल्टीप्लाई करके बारह से मल्टीप्लाई करके साल का निकालते हो। जो मैचिंग सरेंडर जो भी है, क्रिएशन हो चाहे सरेंडर हो, उसका हम जो क्रेडिट करते हैं या जो भी हम क्रिएशन के लिए जो पैसा चाहिए होता है वो ईयरली बेस पे होता है, ना कि मंथली बेस पे होता है। तो ये वही चार्ट है। इसमें एक चीज़ जो बात बता दूं, उन्होंने इन्होंने जब डिवाइड किया है इसको, टोटल हमको कितना पैसा चाहिए था, ये डिवाइड किया, इतना डिफरेंस आ रहा है दो लाख सत्रह हज़ार, और पोस्टें सरेंडर करें तो लेवल वन का इतना आ रहा है मिड वैल्यू अट्ठाईस, ये ये भी लेवल वन का भी मैंने निकाला हुआ, ये लेवल का अट्ठाईस हज़ार छः सौ पैंतीस रुपये आता है एक पोस्ट का, तो उसको डिवाइड कर दिया यहाँ पर इन्होंने, यहाँ पर दो लाख सत्रह हज़ार में अट्ठाईस हज़ार, तो total seven point five nine आता है। तो यहाँ सेवन पॉइंट पोस्ट किया है इन्होंने, यहाँ पॉइंट फाइव को इग्नोर किया है। लेकिन फर्दर क्लेशन जो रेलवे बोर्ड का आया है उसमें इसको बोला है कि नहीं, इसको कैंसिल कर दिया उन्होंने, मॉडिफाई किया, वो मैं आगे बताता हूँ आपको कि फर्दर जो क्लेरिफिकेशन ये आया एक बारह दो हज़ार बारह इसी अपग्रेडेशन के कनेक्शन में, क्योंकि इसमें बता तो दिया अपग्रेडेशन करना, लेकिन सिलेक्शन पोस्ट है, नॉन सिलेक्शन पोस्ट है, क्या मॉडलिटी रहेगी उसके बारे में रेलवे बोर्ड ने दूसरा जो लेटर निकाला वो एक बारह दो हज़ार बाईस को निकाला। इसमें क्लैरिफिकेशन को इश्यू किए थे। पहले तो मैं पढ़ दूंगा आपको कि white board letter number RB number date इतना, order for upgrading the pay scale of 46 group C category. तो जैसे मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे आपकी टोटल जो है पोस्टें जो थी ग्रुप सी की टोटल 46 थी, ये चीज़ मैं आपको बता दूं यहाँ पे लास्ट में 46, ये 46 पे जोर दे रहे हैं, इसका मतलब यही है कि आपको कोई भी नई कैटेगरी को ऑटोमेटिक मान के नहीं करना है। जितनी कैटेगरी का प्रेसिडेंट महोदय ने हमको अनुमति दिया है आपको वही कैटेगरी करनी है। कुछ कैटेगरी आपकी रह गई है तो आपको जब तक बोर्ड उसको क्लेरिफाई ना करे तब तक आपको कैटेगरी ऐड नहीं करेगी। यहाँ दो तीन कैटेगरी की बात की है तो उसको ऐड करने को बोला है, तो आपको कोई भी नई कैटेगरी जो है आपके पास अगर ऐसी कैटेगरी है जिसका उल्लेख नहीं किया बोर्ड ने तो आपको उसके लिए क्लेरिफिकेशन मांगना पड़ेगा। अब कुछ डाउट्स जो रेलवे बोर्ड ने क्लियर किए हैं। पहला है modalities to be adopted by while granting upgradation. क्या मोडालिटीज है, पहले तो बता दिया, there is no change in the classification और functional responsibility duties perform with respect to the upgraded post in level eight and level nine. कि जो अपग्रेडेड पोस्ट है उसका कोई क्लासिफिकेशन, रिस्पॉन्सिबिलिटी, ड्यूटीज में कोई परिवर्तन नहीं होगा। जो कर्मचारी लेवल सेवन में जो काम कर रहा था, जो क्लासिफिकेशन में था, जो ड्यूटीज कर रहा है, सेम की सेम ड्यूटी वो अपग्रेड होने के बाद भी वही ड्यूटी करता रहेगा। As such the upgraded post may be classified as non selection. तो ये पोस्टें जो है दोनों को, जैसा कि आपको मालूम होगा कि selection पोस्ट है, कोई भी पोस्ट का हम प्रमोशन करते हैं तो प्रमोशन के लिए हमको मालूम होना जरूरी है कि वो पोस्ट selection पोस्ट है कि नॉन selection पोस्ट है, और ये डिक्लेयर सिर्फ रेलवे बोर्ड ही करता है, उसके नीचे नहीं होता है। तो रेलवे बोर्ड में यह डिक्लेयर कर दिया है कि ये जो दोनों दोनों पोस्टें हैं, लेवल आठ और लेवल नौ, दोनों नॉन selection पोस्ट है। And may be filled on the basis of seniority cum suitability जिसे हम बोलते हैं। तो यहाँ लिख दिया seniority, security of service record and confidence record, मतलब सीनियरिटी कम suitability, जो कि हमारा मेन बेस होता है नॉन selection का। Without holding any written test, यानी suitability में कई बार नॉन selection में जो एक suitability रिटन टेस्ट के थ्रू भी होती है, पर यहाँ मना कर दिया कि आपको रिटन suitability नहीं करनी है, आपको ना ही वाइवा करना है। यहाँ सीधा आपको सीनियरिटी कम suitability मतलब सर्विस रिकॉर्ड और एपीआर के बेस पे आपको करना है। एपीआर का जैसे मैं बता दूँ आपको, लेवल एट के बाद आपके एपीआर में आठ नंबर होना चाहिए। तो ऑब्वियसली ये लेवल सेवन में आठ चाहिए, तो सेवन से अबव के लिए अभी तो कोई नया नियम नहीं है, तो हम उसी नियम को पकड़ेंगे कि अब लेवल इसमें जो सीआर है आठ नंबर होने चाहिए। लिखा नहीं है, लेकिन अगर इसमें ऑब्जेक्टिव कोई कोई क्वेश्चन पूछ ले तो ये आपसे मालूम होना चाहिए कि तीन साल के सीआर मिला के आठ नंबर होने चाहिए। एक क्वेश्चन लोग डाउट हो सकता है कि भाई जनरली गजिटेड माना जाता है, गजिटेड पाँच साल के सीआर लेते हैं, तो चूंकि ये नॉन गजिटेड पोस्ट है इसलिए इसे नॉन गजिटेड के नियम ही लगेंगे और तीन साल के सीआर ही हम लेंगे। और जो हमारा एक नियम है कि अप टू लेवल सिक्स में जो ग्रेडिंग चाहिए हमारे को छः नंबर चाहिए, छः मार्क्स चाहिए, तो और लेवल सेवन एंड अबव के लिए हमको आठ चाहिए, तो इसमें आठ मार्क्स, आठ अंक आने चाहिए आपको तीन साल के सीआर में। The existing instruction issued by establishment director in this regard may please be referred. जो भी इंस्ट्रक्शन इस कनेक्शन में निकाले हैं establishment डायरेक्टरेट में, उनको भी आपको रेफर करना है। Whether vigilance oblique D, D, D and A clearance will be applicable on upgradation of level eight. पूछा गया है कि विजिलेंस और डी क्लियरेंस लेना है। The extent practice is being followed for promotion in level 7 in respect of vigilance DR clearance will be applicable for upgradation of level 7. मतलब लेवल सेवन में जो नियम लागू हैं विजिलेंस डीआर लेने के, वही नियम लेवल एट टू नाइन और nine to level seven to eight और लेवल एट टू नाइन लगेगा। इसमें थोड़ा बता दूं आपको, विजिलेंस क्लियरेंस जरूरत जनरली प्रमोशन में जरूरत नहीं होती, ऐसा मेरा मानना है। वो हमारे वॉलंटियर रिटायरमेंट में, डिपुटेशन में सर्टेन कुछ जगह वॉलंटियर लेना पड़ता है आपको, क्योंकि जैसा भी आपको मालूम है कि RB thirteen by ninety three के हिसाब से कोई भी कर्मचारी का प्रमोशन होता है तो तीन कंडीशन लागू होती है। पहला कंडीशन सस्पेंशन, आदमी आदमी जो सस्पेंड नहीं होना चाहिए, दूसरा उसके खिलाफ कोई मेजर डीआर नहीं होना चाहिए, और तीसरा कोई क्रिमिनल केस पेंडिंग नहीं होना चाहिए। तीनों कंडीशन सेटलमेंट में लागू होती है रिटायरमेंट में। अगर तीनों कंडीशन होती है तो आदमी का ना सेटलमेंट होता है ना प्रमोशन हम सील कवर में कर देते हैं। तो हाँ विजिलेंस पेंडिंग है तो ऑब्वियसली कोई प्रमोशन में कोई उसमें रुकावट नहीं है तो इसमें सिर्फ डीआर क्लियरेंस लेना आपको और अगर उसमें तीन कंडीशन में अगर लागू होती है सस्पेंशन मेजर डीआर या क्रिमिनल सस्पेंडिंग है तो हम उसको प्रमोशन नहीं देंगे जब तक कि वो क्लियर नहीं हो। Revision of provision of reservation reservation के लिए बताया गया reservation will apply as per external तो जो नॉर्मली हमारा जो प्रमोशन में लेवल सेवन लेवल सिक्स जो भी हमारा प्रमोशन चैनल है, उसमें जो नॉर्मल रूल लागू होंगे तो मैं बता दूँ आपको प्रमोशन में भी अगर आपकी पोस्टें चौदह से कम बनती है तो आपका एल शेप रोस्टर चलेगा और उससे ज़्यादा अगर पंद्रह एंड अबव है तो आपका रिप्लेसमेंट रोस्टर लगेगा। तो वो आपको फॉलो करना है दोनों में लेवल एट में भी और लेवल नाइन में भी। दोनों के लिए बोला है, इन्होंने एक के लिए नहीं बोला है। While determining the number of posts for, for the purpose of upgradation, the entire cadre strength of a category has to be taken into account, taken into consideration not. पूरे इसको नंबर ऑफ पोस्ट काउंट करने के लिए अपग्रेडेशन को क्या पूरा कैडर मानना पड़ेगा? तो हाँ बोला है yes. While determining the number of post for upgradation, the permanent regular post cadre strength of that particular category in level 7 excluding surplus and super post has to be taken into consideration. जैसा कि हमारे रिस्ट्रिक्शन में हम निकालते हैं, कहाँ गया रिस्ट्रिक्शन, सेम चीज़ उन्होंने यहाँ बताई है, ये आपको जैसे यहाँ पे बताया, ये रिस्ट्रिक्शन में भी बताया this order will be applicable to permanent cadre excluding surplus and super same चीज़ उन्होंने यहाँ पे भी बात की है क्लेरिफिकेशन में कि ये सरप्लस और सुपर पोस्ट को हम काउंट नहीं करेंगे। सरप्लस पोस्टें भी मेरे ख्याल से वो पोस्टें होगी जो डिक्लेयर हुई है। अगर अगर आपको आपको लगता है कि सरप्लस जैसे पड़ी हुई है लेकिन ऑफिशियल डिक्लेरेशन नहीं है, लेकिन सरप्लस पोस्ट कहाँ से कब होती है, जनरली डिक्लेयर होती है या जनरली हमारे वर्क स्टडी की जो टीम जनरली सरप्लस डिक्लेयर कर देती है, लेकिन जब तक फाइनल ऑर्डर नहीं हो उसके ऊपर तो मानना नहीं मानना ये आपके अपने लेवल पे है। लेकिन मेरा मानना है कि सरप्लस का अगर ऑफिशियली डिक्लेरेशन हो गया तो हम उसको काउंट नहीं करेंगे, और जब तक ऑफिशियली डिक्लेयर नहीं हुआ तो हम उसको काउंट कर सकते हैं। As regard counting of temporary post, temporary post का ही पुराना ही नियम है हमारे कि जो तीन साल से अधिक काम में चल रही है, काम में है, और वो हम उसको काउंट करते हैं, साथ में एक सर्टिफिकेट लेते हैं हम, जो भी एग्जीक्यूटिव ब्रांच ऑफिसर होता है कि भाई ये रेगुलर एक्टिविटीज़ है और ये and not for any sporadic requirement, मतलब छिटपुट गतिविधियों के लिए नहीं है ये। तो हम ब्रांच ऑफिसर से एक सर्टिफिकेट ले लेंगे भाई ये रेगुलर चलने रेगुलर जो एक्टिविटीज़ के लिए है ये आगे भी चलती रहेगी, और छुटपुट रिक्वायरमेंट जो नहीं है इसकी। तो टेम्प्रेरी पोस्ट तीन साल से अधिक है तो वो काउंट होती है। ये कॉमन क्वेश्चन भी बनता है हमेशा कि जो अपग्रेडेशन है रिस्ट्रक्चरिंग में जो टेम्प्रेरी पोस्ट पहले तो काउंट होती ही नहीं होती है, और होती है तो मिनिमम कितने साल उसको वर्किंग होना चाहिए। और इसमें लिखा है these order will not be applicable to ex cadre work charge post. यहाँ एक्स कैडर वर्क चार्ज साथ में लिखा हुआ है, लेकिन generally work ex cadre work charge यहाँ देखिए आप रिस्ट्रिक्शन में Ex cadre and work charge post दोनों अलग चीज़ें या एक ही कर दिया तो कंफ्यूज ना हो। वर्क एक्स कैडर अलग होता है, वर्क चार्ज अलग होती है। एक्स कैडर पोस्टें जैसे आरआरबी में है, विजिलेंस में है और उदयपुर जैसे इंस्ट्रक्टर हैं, तो कई जगह वो एक्स कैडर पोस्टें होती है। वर्क चार्ज पोस्टें जो होती है वो डिवीजन में भी चलती है, हर जगह चलती है। जो वर्क कोई बहुत बड़ा वर्क सैंक्शन होता है, उसी सैंक्शन में जो अमाउंट में से कुछ पोस्टें क्रिएट होती है और वो उस वर्क से ही पेमेंट का चार्ज होता है, उसको बोलते हैं वर्क चार्ज पोस्टें। तो एक्स कैडर तो परमानेंट आरआरबी में सालों से चल रही है, विजिलेंस में सालों से चल रही है, तो वहाँ मेरे ख्याल से तो पोस्टें छियालीस सौ रही, वहाँ अड़तालीस सौ या चौवन सौ नहीं मिलेगा, ऐसा कहा गया है। The procedure to be adopted for future direct recruitment, उन्होंने बोला कि फ्यूचर डायरेक्ट रिक्रूटमेंट का लिए क्या प्रोसीजर रहेगा, तो इसमें यही बताया कि since all the post in three grades remain in Group C and there is no change in designation for the purpose of calculation of vacancy for direct recruitment, the vacancy occurring in all three grades, that is level 7, level 8, level 9, will be taken together. However, direct recruitment will be only made in the grade of level 7. इसमें कहा गया है कि डायरेक्ट रिक्रूटमेंट जो लेवल सेवन में है वो सेवन में ही रहेगा। टोटल सारा जो कैडर है आपका लेवल सेवन, एट और नाइन तीनों को जोड़ के जो भी वैकेंसी है वो हम लेवल सेवन से ही भरेंगे, ये इन्होंने बताया गया। Whether any minimum service required for upgradation to level 8 which is being materialized with effect from एक बारह बाईस। मिनिमम रेजिडेंसी पीरियड के लिए बताया कि minimum residency period as per the external rule as prescribed for promotion to non selection post would be applicable for upgradation to level 8। Normally जैसे आप जब जानते हैं कि हमारा कोई भी प्रमोशन के लिए मिनिमम दो साल का हम पकड़ते हैं, इसमें भी दो साल रहेगा, लेकिन बता दूं ये सिर्फ लेवल एट के लिए, लेवल नाइन के लिए तो ऑलरेडी बोला चुका है कि चार साल जरूरी है। तो लेवल एट में दो साल है और लेवल चार में, लेवल नाइन में जो है हमारे को चार साल पूरे होने के बाद ही हम नॉन फंक्शनल देंगे उसमें। Whether any rounding off post is to be adopted while upgradation upgrading the number of post. क्या राउंड ऑफ के बारे में बताया गया है कि राउंड ऑफ करना है अपग्रेडेशन में, इसमें कहा only the whole number may be taken for the purpose of granting upgradation. Whole number पकड़ना है जो पूरा होता है, पॉइंट में नहीं पकड़ना है। एग्जाम्पल दिया वहाँ पे, इफ कैडर जो है सिक्स सेवेंटी फाइव पोस्ट का है, while granting the upgradation of 50% post number comes to, अगर इसका हम 675 को 50% पकड़ते हैं तो 337.5 होता है, तो पॉइंट फाइव नहीं पकड़ना हमारे को, 337 ही पकड़ेंगे हम। जानी इसका राउंड ऑफ तो बता रहे हैं थ्री थ्री एट होता है, लेकिन हमको राउंड ऑफ नहीं करना है, तो जो उसका पिछला वाला पार्ट है थ्री थ्री सेवन वही हम मानेंगे, उसको ले जाएंगे ऊपर लेवल एट में। तो अगर इसको हमें बहुत बड़ा नंबर है, अगर थ्री इसको हटा दें सिक्स को, हम माने कि सेवेंटी फाइव पोस्ट ही है, ये मैं एरो रख देता हूँ यहाँ पे, सेवेंटी फाइव का आधा होता है थर्टी सेवन, जीरो को हटा देते हैं, सेवेंटी फाइव का आधा हो गया थर्टी सेवन पॉइंट फाइव, तो फाइव को हटा देंगे तो थर्टी सेवन पोस्टेज जो होगी वो लेवल एट में जाएगी। सेम देखिए यहाँ पे मैं इसको लगा देता हूँ, थर्टी सेवन माना जाएगा।
और बाकी थर्टी सेवन लेवल एट में जाएगी, तो जो बची हुई थर्टी एट पोस्टें हैं वो बोल रहा है कि लेवल सेवन में रहेगी। Whether rounding off has to be adopted while deciding matching surrender में क्या करना है, तो दोनों में डिफरेंस कर दिया यहाँ पे कि लेवल जब हम हायर पोस्ट अपग्रेड करेंगे, अपग्रेड में तो लोअर साइड लेना है, और लेकिन जब हम मैचिंग सरेंडर करते हैं तो उसमें जो है वो अलग नियम बता दिया है। While calculating the matching saving, number of post equivalent to money value required are required to surrender. जितना भी मनी वैल्यू हमको चाहिए पैसा, उतना हमको रिक्वायर्ड सरेंडर करना पड़ेगा। कैसे एग्जांपल दिया हुआ है। To illustrate further, it has in the case in case the number of post is to be required to surrender is coming in fraction, for example 7.2 आ रहा है, तो 7.2 में बताया कि if it is decide to surrender only 7 post, the equivalent money can value can not be arrived at. अगर हम 7.2 के आ रहा है और 7 ही करेंगे तो हमारा इक्विवेलेंट मनी नहीं आ रहा है। Hence the figure may be round off to 8 and the surplus value generated against surrender of 8 posts may be transferred to vacancy bank for future utilization. इसने बोला है कि 7.2 अगर आपका आ रहा है फिगर, तो 7.7 साथ ही करेंगे तो 0.2 बच जाएगा, जिससे कि हमारा जो रिक्वायरमेंट जो पॉलिसी है वो जस्टिफाई नहीं हो पाएगी कि हमको इक्वल मैचिंग सरेंडर चाहिए। तो इक्वल करने के लिए हमको इसको राउंड ऑफ करना पड़ेगा और 7.2 है तो अगला जो फिगर आएगा हमारा, चाहे 7.1 हो या 7.01 हो, तो नेक्स्ट हमको पकड़ना है 8 पकड़ना है। इन्होंने कहीं भी पीछे जाने का नहीं बोला है, तो आगे जाने का बोला, तो अगर 7.01 भी होगा मेरे ख्याल से तो आपको 8 ही पकड़ना पड़ेगा। तो ऐसे केस में 8 पॉइंट आपको 8 पोस्ट सरेंडर करनी पड़ेगी और 8 पोस्ट में जो डिफरेंस अमाउंट है वो आप चाहे तो अपने वैकेंसी बैंक में आप जो है उसको डाल सकते हैं। लेकिन इसमें मेरा एक पर्सनल व्यू ये है कि वैकेंसी बैंक डालने से आज की तारीख में तो कोई मतलब मुझे दिख नहीं रहा है, क्योंकि आजकल क्रिएशन पे बैन है और हम अभी डालेंगे, अभी क्रिएशन होगा नहीं, फिर हम 2 साल 4 साल बाद शायद हटेगा, तब तक पे कमीशन भी शायद आ जाएगा 2026 में। तो जो हमारा जैसे बात ये हो जाएगी आज 100 रुपये है तो 5 साल बाद 100 रुपये की क्या वैल्यू है, तो उतना है उसका पोस्टर का वैल्यू बढ़ जाएगा। मैंने इसके लिए एक चार्ट बनाया था, वो जस्ट मेरा व्यू है। ऐसा करें तो हम थोड़ा सा बचा सकते हैं, बचाने के बजाय ये मैंने एक बनाया है यहाँ पर। आ, मेरा जो एक्सपीरियंस है, जो आ, मैंने देखा है कि जो मनी वैल्यू जो प्रोसेस होता है आपका अपग्रेडेशन का, हर डिपार्टमेंट अलग अलग करता है। जैसे ऑपरेटिंग यही है, एग्जाम्पल के लिए लिए सात आठ डिपार्टमेंट जो भी है, और शायद हो सकता है एक दो रह गए हों। तो कोई भी डिपार्टमेंट, सपोज ऑपरेटिंग डिपार्टमेंट है, हो सकता है ऑपरेटिंग डिपार्टमेंट में 100 पोस्टें हो, तो 100 पोस्टें में या 110 पोस्टें हों, तो उसमें हो सकता है उनको सात पॉइंट चार करना, या मैंने सिर्फ पॉइंट चार जीरो लिया है, आगे का फिगर नहीं लिया, हो सकता है सात पॉइंट चार लिया तो सात पॉइंट चार अगर आता है तो फिर वो आठ हो जाता है नेक्स्ट फिगर, तो मैंने सात लिया नहीं, सिर्फ पॉइंट चार को आठ हो गया, मतलब एक बढ़ गया यहाँ पर। सिमिलरली ट्रैफिक में कभी भी राउंड फिगर तो कभी होगा नहीं कि हम बिल्कुल हमको सात या छह पोस्टें सरेंडर करनी है, हमको कहने के पॉइंट में जाएगा इस तरह। आगे का कोई भी सात आठ नौ दस बारह कुछ भी हो सकता है, हमको सरेंडर करना होगा। तो मैंने आगे का लिया नहीं, लेकिन मैंने कहा सिर्फ पीछे का पॉइंट अगर हम इकट्ठा करें इसके अंदर, तो इन सब का टोटल अगर लगाते हैं तो हमारा फोर पॉइंट वन होता है। लेकिन अगर इनको राउंड ऑफ करते जाते हैं हर डिपार्टमेंट का अलग अलग, तो ये राउंड ऑफ एक एक करके करके ये टोटल नौ हो जाता है। यानी अगर हम इसको देखें कि अगर हम सबको जोड़ लें अगर एक साथ, तो यहाँ से चार पोस्टें सरेंडर हो रही है, फोर पॉइंट वन करके हम इसको राउंड ऑफ फाइव कर सकते हैं, तो यहाँ हमारी पाँच पोस्टें सरेंडर होती है और यहाँ हमारी नौ पोस्टें सरेंडर होती है, यानी चार पोस्ट ज़्यादा सरेंडर होती है। तो मेरा सजेशन है कि डिवीजन में अगर हम सारे डिपार्टमेंट में अगर पॉइंट को एक साथ कवर करके एक साथ हम बात करके और हम इसको एक कुछ ऐसा करें कि एक कॉमन प्रपोजल जाए और उसमें कॉमन प्रपोजल में कॉमन फिर मच्छी सरेंडर हम पकड़ें जो भी है, तो चार पांच पोस्टें, चार पोस्टें हम जो है बचा सकते हैं यहाँ पर एक डिवीजन। और एक और बता दूं मैं आपको कि इसमें एक डिवीजन अहमदाबाद डिवीजन की बात करें तो अहमदाबाद डिवीजन और हम राजकोट की बात करें, राजकोट कैडर हो सकता है अहमदाबाद का शायद उन्नीस हज़ार का कैडर है और राजकोट का पाँच हज़ार का, तो यहाँ कैडर का इशू नहीं आएगा। कोई डिवीजन कितना ही बड़ा हो, चाहे उसको पैंतीस हज़ार का कैडर हो और कोई डिवीजन का पाँच हज़ार का कैडर हो, लास्ट में हर डिपार्टमेंट के में एक पॉइंट में ही आएगा। तो मेरा ये मानना है कि ये जो फिगर होगा लगभग हर डिवीजन का सेम होगा, क्योंकि लास्ट में चाहे पाँच हज़ार में भी होगा तो भी ऑपरेटिंग में वहाँ हो सकता है चार पोस्टें सरेंडर हो, अहमदाबाद में हो सकता है चौदह पोस्टें सरेंडर हो, लेकिन चार पॉइंट चार होगा वहाँ चौदह पॉइंट चार होगा। तो ऑब्वियसली कहीं ना कहीं पॉइंट फिगर सब में आएगा और जितने डिपार्टमेंट है उतने पॉइंट आएंगे। तो उसको हम जब इस तरह कैलकुलेट करेंगे तो डिफरेंस आएगा। और सिमिलरली यही प्रैक्टिस हम जोनल लेवल पे कर रहे हैं हेडक्वार्टर पे, तो जैसे अहमदाबाद, भावनगर ये और कुछ वर्कशॉप है हमारे, Sabarmati workshop, Dahod workshop, Parel workshop और दूसरे वर्कशॉप, इनका भी पॉइंट काउंट करें तो इसको टोटल जब लगाते हैं जैसे मैंने रमसम, तो ये पाँच छः होता है, ये एक एक राउंड ऑफ होकर बारह होता है, तो यहाँ छः पोस्टें हैं। तो हर डिवीजन में चार पोस्टें बढ़ जाती है, तो कितने डिवीजन है हमारे उतने हमारी बढ़ जाती है। यहाँ देखिए कितनी पोस्टें हैं, तो इतने इंटू मल्टीप्लाई फोर प्लस, तो ये काफ़ी सारा पोस्टें हम बचा सकते हैं अगर हम सबको साथ में लें। हेडक्वार्टर में सबको साथ में लेना पड़ेगा, थोड़ा मुश्किल है और काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड है, थोड़े कुछ दो पांच पोस्टें बचाने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, लेकिन एक मुझे एक आइडिया है, मैंने उनको बता दिया इसमें। तो फिर इसमें बोला है the illustration issued along with RB number एक सौ पचपन बार बाईस stand modified to this extent. जब जैसे ही बताया कि पॉइंट वाला फिगर, राउट फिगर, ये पहले इस तरह इसमें ऐसा नहीं था। मैं बता दूं जरा इसको खोल के, पहले तो सिर्फ राउंड ऑफ करके इन्होंने सात ही पोस्ट बताई थी। देखिए यहाँ पे सिर्फ सेवन पोस्ट किया था, सेवन पॉइंट फाइव नाइन था यहाँ पर और यहाँ पे सेवन पोस्ट थी। इन्होंने लोअर वाला साइड पकड़ा सात ही सरेंडर करो, लेकिन बोर्ड ने अब इसको मॉडिफाई कर दिया कि नहीं, अभी आपको जो है इसको हम आपको एक्सटेंड मॉडिफाई करते हैं और आपको जो है नेक्स्ट वाला पकड़ना है। ये बता दिया the illustration issued under RBI number stand modified to this extent कि अब ये चेंज कर रहे थे। यहाँ ये चीज़ लिखी, इसका ये मतलब आता है। If number of post equivalent to money value are not available for surrender whether upgradation can be granted, कि आपके पास मनी वैल्यू नहीं है तो क्या अपग्रेडेशन दिया जाएगा? तो इसमें बोला in this scenario upgradation may be granted to post which are available for surrender for granting the benefit of upgradation to remaining post point four four annexure two under RBI number may be referred to. इन्होंने कहा है कि अगर आपके पास मान लीजिए आपको दस पोस्टें सरेंडर करनी है, आपके पास पाँच ही पोस्टें हैं, पाँच सरेंडर नहीं कर सकते, तो आप पाँच पोस्टें इक्विवेलेंट जितना आप कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल सौ पोस्टों का इन्होंने बताया था कि सौ पोस्टों का अपग्रेडेशन करना है तो आठ पोस्टें जैसे राउंड कर रहे थे सेवन पॉइंट फाइव सिक्स, तो आठ पोस्टें सरेंडर होती है, तो आपके पास आठ नहीं चार ही है, तो सौ पोस्टों का अपग्रेडेशन है वो पचास पोस्टों का अपग्रेडेशन है, तो पचास पोस्टें आप ले जा सकते हैं इसके अंदर। तो ये इस तरह का जो है मैं बता रहा था कि उतना फिफ्टी परसेंट आपको हो जाएगा। हालाँकि ये प्रैक्टिकली मेरे हिसाब से नहीं होता है। जनरली अपग्रेडेशन कोई भी डिपार्टमेंट जो करता है या तो हंड्रेड परसेंट एक्सेप्ट करता है उसको, ठीक है मैं तैयार हूँ, या मना करता है मेरे पास मनी वैल्यू नहीं है, तो पार्शियल जनरली होता नहीं है। बोर्ड ने हालाँकि प्रोविजन दिया हुआ, लेकिन जनरल प्रैक्टिकली ये नहीं होता है। Inclusion of SSC drawing etcetera in civil electrical, ये जो सिविल इलेक्ट्रिकल यहाँ पे लेकिन रह गया है, इन्होंने बताया था कि अगर रिमेनिंग नहीं है, आधे का तो बता दिया, रिमेनिंग का बोला है कि पैरा इसके फोर फोर एनेक्सर के हिसाब से रेफर करना है। अगर आपके पास मनी वैल्यू नहीं है तो ये फोर फोर भी जरा हम देख लें कि क्या बोला इन्होंने, एनेक्सर टू का फोर फोर, ताकि पिक्चर क्लियर। ये मैचिंग सेविंग का फोर फोर का फोर बोला उन्होंने, ये वाला। इसमें ये बात लिखी है कि if the department of railway are not able to provide the matching saving the particular category department will not be granted the benefit of upgradation till such time alternative solution है। मतलब इसमें ये कहा गया है कि अगर आप रिमेनिंग पोस्टों के लिए अपग्रेडेशन नहीं ला पाते हैं मनी वैल्यू, तो जब तक सॉल्यूशन नहीं निकलेगा और बोर्ड का अप्रूवल नहीं होगा उस सॉल्यूशन में, तब तक आपको मिसिंग अपग्रेडेशन इम्प्लीमेंट नहीं करना है रिमेनिंग पोस्ट के लिए। इसका ये मतलब निकला। Inclusion of SSC drawing oblique design etcetera in civil and electrical list. ये सिविल एंड इलेक्ट्रिकल की हम लिस्ट पहले देख लें थोड़ा सा। ये यहाँ पे लिस्ट है सिविल, इसमें इन्होंने कहा है कि ये आपकी सिविल और इलेक्ट्रिकल, इसमें इन्होंने कहा है कि इसके अंदर ड्राइंग डिजाइन नहीं है, तो इसमें इंक्लूड करने की बात बोली, तो देख लेते हैं इसमें ड्राइंग और डिजाइन दोनों ही नहीं है, ना ड्राइंग है ना डिजाइन है, दोनों के अंदर इलेक्ट्रिकल। इसमें बोर्ड ने बोला है कि It has already been mentioned in the letter RB 55 155 by 2022 that certain categories exist in uh, certain railway only. मतलब <clears throat> बोर्ड ने बोला है कि 155 में कि कुछ कैटेगरीज जो है कुछ रेलवे में ही एग्जिस्ट करती है। Hence, the identically placed category under the broad designation of SSC, which as SSC, etc. in level 7 under engineering department are part of the operation. और ये तो उन्होंने इसको एग्री कर लिया है कि ठीक है, तो जो जो मामला है जो है हेंस द आइडेंटिकल ये है इसमें शामिल होगी, ये मेरा मानना है, व्यू है, मेरे को जितना समझ में आ रहा है। ये सेम चीज़ उन्होंने इसके लिए वही कमर्शियल इंस्पेक्टर और सीनियर इंस्पेक्टर के लिए ये बात की कि it has already been specified in the letter RB number ये the certain designation are exist, ये चीज़ उन्होंने बोली है। Since categories of commercial superintendent and traffic inspector in level 7 has already been granted the benefit, identical place category of ये are part of upgradation as per ये। तो बोला कि इस प्रकार ये दोनों भी पार्ट ऑफ हो जाएगी, इनको अलाउ किया है, ये मेरा इसका इंटरप्रिटेशन है। Whether upgradation to level 8 and further to level 9 non-functional in terms of board letter instruction इतना are to be reckoned for the purpose of MSP। बोला कि क्वेश्चन कि ये जो लेवल 8 और लेवल 9 में जो कर्मचारी का प्रमोशन होगा, अपग्रेडेशन होगा, क्या इसको एमएससीपी पर्पस में गिना जाएगा? तो हाँ बोला उन्होंने कि हाँ, बोला कि हाँ, every financial upgradation has to be counted and offset against the financial upgradation under MSCP in terms of external instruction regulation, इसको माना जाएगा। एक मैं एक तो मैं बात क्लियर कर लूँ कि जो मैं पढ़ रहा हूँ, जैसे खासतौर से ये दो चीज़ें इनको दो को लागू करने के, ये मेरा इंटरप्रिटेशन है कि मेरे हिसाब से इन्होंने अलाउ किया, लेकिन ये जरा एक बार चेक कर लें अपने लेवल पे, मेरा इंटरप्रिटेशन सही है गलत है। दूसरा कि जितना भी मैंने बातें इसमें बोली ये सब सिर्फ मेरा इंटरप्रिटेशन है, मैं अपना इंटरप्रिटेशन बता रहा हूँ आपको। सही में इससे आप एग्री करें नहीं करें, आप अपने लेवल पे उसको देख सकते हैं, और आपको डाउट हो तो अपने हायर ऑफिशियल से क्लेरिफिकेशन मांग सकते हैं। दूसरा, नॉन फंक्शनल बेसिस पे इन्होंने बोला है कि चौपन सौ मिलेगा नॉन फंक्शनल पे, तो नॉन फंक्शनल थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है। जनरली नॉन फंक्शनल जो होता है वो कैडर, कॉमन कैडर होता है कि आप जो है अड़तालीस सौ चौपन सौ, तो अड़तालीस सौ जो कैडर होता है वो कॉमन होता है कि ऑटोमेटिक ही सबको दे देते हैं, लेकिन यहाँ पे कहा कि नहीं पच्चीस परसेंट, तो ऑब्वियसली कैडर अलग है, एक कैडर नहीं है। जैसे फार्मासिस्ट के अंदर अट्ठाईस सौ और बयालीस सौ कॉमन है, कैडर कॉमन है यहाँ पे, तो जो भी बंदा अट्ठाईस सौ में आता है दो साल में उसको हंड्रेड परसेंट उसको बयालीस सौ देते हैं, तो कैडर एक ही होता है, अलग अलग कैडर नहीं है। लेकिन यहाँ इन्होंने बताया अलग कैडर है, तो ऑब्वियसली कैडर अलग है। लेकिन मैं एक रूल देख रहा था यहाँ पे ग्रुप बी का, इसमें भी कुछ ग्रुप बी में रेलवे बोर्ड ने जो सेवन पीसी आया था उसमें नॉन फंक्शनल बेसिस पे अपग्रेडेशन दिया है हंड्रेड परसेंट पे। तो क्या यहाँ तो रिजर्वेशन लागू नहीं होता क्योंकि हंड्रेड परसेंट है, लेकिन जहाँ भी हंड्रेड परसेंट नहीं होता तो ऑब्वियसली वहाँ रिजर्वेशन लागू होता है। लेकिन यहाँ पे एक बात कही है जो मुझे लगी है कि इन्होंने बोला कि सीनियरिटी बोला है, seniority for the purpose of upgradation group है, इसमें सीनियरिटी बोला कि अपग्रेडेशन में सीनियरिटी जो है आपको जो मेरा मानना है कि अपग्रेडेशन में सीनियरिटी जो है इस सर्कुलर के हिसाब से मैंने जो पढ़ा है उसका मतलब शायद ये निकलता है कि इसमें जो लोग चौपन सौ में जो जाते हैं उनकी सीनियरिटी मेरे ख्याल से चौपन सौ की नहीं रहेगी, वो अड़तालीस सौ की ही जो सीनियर में है वही सीनियरिटी आगे चलेगी। मतलब सीनियर अड़तालीस सौ में जो सीनियर है किसी वजह से चौपन सौ अगर आ, उनको नहीं मिल पाया या उन्होंने ज्वाइन नहीं किया, जो भी रीज़न रहा, लेकिन सीनियरिटी शायद अड़तालीस सौ की चलेगी, ये मेरा इंटरप्रिटेशन है। तो अभी आगे अभी नई पॉलिसी आई है, आगे आगे शायद और क्लेरिफिकेशन आएँगे, लेकिन जो मेरा कुछ क्लेरिफिकेशन डाउट्स हैं जो यही है कि तो सीनियरिटी किसकी रहेगी, अड़तालीस सौ की पकड़नी है। दूसरा मेरा जैसे मैंने बोला कि इसमें रेट्रोस्पेक्टिवली बेनिफिट देने का, प्रमोशनल बेनिफिट देने का विद रेट्रोस्पेक्टिव बेनिफिट वो नहीं कहा गया, तो ऑब्वियसली जब प्रमोशनल बेनिफिट रेट्रोस्पेक्टिवली नहीं देंगे तो उसका एरियर्स भी नहीं मिलेगा, तो ये कुछ आ गया। और एक फिक्सेशन की भी बात की, जब बात निकली तो मैं फिक्सेशन की एक बात कर दूं इसमें थोड़ी सी। अगर कोई कर्मचारी का फिक्सेशन ये आ, ऐसे तो गजिस्टेड का है जिनको लेवल एट से टेन में दिया है, तो लेकिन हम अगर इसको चौपन सौ में माने, इसको थोड़ी देर के लिए एग्जाम्पल ले रहे हैं, ये चौपन सौ या लेवल नाइन है। और अगर एग्जाम्पल के लिए मैं थोड़ा सा बता दूं कि अगर मान लीजिए किसी का बेसिक पचपन हज़ार दो सौ है, मार्च में अभी जैसे जनवरी चल रहा है, एक दो महीने में शायद मार्च सपोज मान लेते हैं मार्च दो हज़ार तेईस में अगर उसको प्रमोशन मिलता है तो दो फिक्सेशन कैसे हम कर सकते हैं, जस्ट थोड़ा सा समझाने के लिए जिसको समझ में आ जाए। पचपन हज़ार अगर किसी का दो सौ है तो हम पचपन हज़ार दो सौ ये यहाँ पे लिखा हुआ छः नंबर सीरियल पे पचपन हज़ार दो सौ मार्च में अगर मिलेगा उस कर्मचारी का एक जुलाई इंक्रीमेंट डेट चल रहा है, तो मार्च से लेकर अगर वो ऑप्शन देता है कि मुझे इंक्रीमेंट डेट से ही प्रमोशन के बेनिफिट दिए जाए तो उसको मार्च से लेकर जुलाई तक में पचपन हज़ार दो सौ का नेक्स्ट आता है छप्पन हज़ार नौ सौ, ये वाला। सॉरी मार्च से लेके एक जुलाई तक तो पचपन हज़ार दो सौ और आपका जो नेक्स्ट चौपन सौ मिल रहा है तो आपको पचपन के बाद जो नेक्स्ट आता है इसके अंदर छप्पन हज़ार तीन सौ मिलेगा अप टू जुलाई तक, सॉरी तीस जून तक ये आपको चलेगा तीन चार महीने। और उसके बाद फिर आपका एक नॉर्मल इंक्रीमेंट और एक प्रमोशनल इंक्रीमेंट करके पचपन हज़ार दो सौ में दो लगेंगे आपके छप्पन हज़ार नौ सौ अट्ठावन हज़ार छः सौ, ये दो इंक्रीमेंट लगा दिए आपके एक जुलाई को। उसके बाद फिर नेक्स्ट देखेंगे अट्ठावन हज़ार छः सौ में नेक्स्ट क्या जा रहा है तो वो जा रहा है आपका फिफ्टी नाइन थाउजेंड सेवन हंड्रेड। ये आपका फिक्सेशन इस तरह का होगा कि आपको अप टू तीस जून तो आपको नेक्स्ट जो आपको चल रहा है उसका नेक्स्ट लेवल फोर में वो मिलेगा आपको। जैसे यहाँ पचपन दो है तो पचपन के यहाँ है नहीं तो छप्पन तीन सौ मिलेगा नेक्स्ट का। और एक जुलाई से आपको इसी के अंदर वापस अड़तालीस सौ में आप छियालीस, सॉरी अड़तालीस सौ है, मैं छियालीस सौ की बात कर रहा था, छियालीस सौ में अगर आप आओगे तो उसमें फॉर समझ लीजिए छियालीस सौ और ये अड़तालीस सौ में आपको कैसा करना है, तो इस तरह का आपका मामला रहेगा कि दो लेके फिर आपको नेक्स्ट मिलेगा उसको। और एक और बात मैं बता दूं आपको कि ऑप्शन लेना कई लोग लेते हैं, मान लीजिए तो मैंने एक जुलाई को बताया कि एक जुलाई तक आपको नेक्स्ट मिलेगा और एक जुलाई को दो इंक्रीमेंट मिलेगा। और एक बेनिफिट और भी है दो सौ बारह बाय उन्नीस आने के बाद कि एक जुलाई को आपको दो इंक्रीमेंट मिलेंगे, फिर आपको नेक्स्ट इंक्रीमेंट आपको एक जनवरी दो हज़ार चौबीस को मिल जाएगा। एज पर जो आरबी नंबर है two one two by nineteen, दो सौ बारह तो आपको तीन इंक्रीमेंट छः महीने के अंदर मिल जाते हैं। लेकिन कोई आदमी ये सोचा है कि मुझे ऑप्शन नहीं लेना, तो उसमें नुकसान उसको ये है कि उसको एक इंक्रीमेंट अभी मिल जाएगा, सपोज इसी में पकड़ लें आठ मार्च को, फिर उसको नेक्स्ट इंक्रीमेंट मिलेगा एक जनवरी दो हज़ार चौबीस को, और फिर नेक्स्ट जनवरी चौबीस पच्चीस को, यानी सिर्फ दो ही इंक्रीमेंट मिलेंगे। तो यहाँ आप अगर ऑप्शन देते हो आप तो जुलाई में आ, आपको जो है दो मिलेंगे और एक जनवरी मिलेगा। हाँ, एक केस ऐसा भी होता है, हो सकता है किसी कर्मचारी का जो है इंक्रीमेंट डेट जो है एक जनवरी चल रहा हो सपोज, तो क्या करना है, तो भी आपको ऑप्शन देना पड़ेगा। तो आपको अप टू ऑप्शन तक नेक्स्ट जो लेवल है आपका, जैसे मान लीजिए यहाँ पे अड़तालीस सौ हम मान लेते हैं छियालीस सौ, यहाँ पर तो छियालीस सौ जो नेक्स्ट होगा आपका अड़तालीस सौ में वो आपको चलेगा नेक्स्ट लेवल उसमें जाएंगे। और फिर एक जनवरी को दो इंक्रीमेंट लग जाएंगे आपके, और फिर एक जुलाई 2024 को दो इंक्रीमेंट, एक इंक्रीमेंट और लग जाएगा, तो वहाँ पे भी आपको तीन इंक्रीमेंट विद इन सिक्स मंथ लगेंगे। तो ऑप्शन देने में हमेशा फायदा है, चाहे आपका एक जुलाई इंक्रीमेंट हो या आपका एक जनवरी हो, आप ऑप्शन दीजिए तो आपको हमेशा फायदा मिलेगा। हाँ, जो रिटायरमेंट के बिल्कुल नज़दीक हैं तो वो अपने हिसाब से देख लें बेनिफिशियल है कि नहीं है, क्योंकि उनको तब तक दो इंक्रीमेंट लेने तक, तीन इंक्रीमेंट लेने तक अब रिटायर नहीं हो रहे, तो मेरे ख्याल से फ़ायदा यही है। तो मैं इसी के साथ ही मैं उम्मीद करता हूँ आपको मेरा ये वीडियो पसंद आएगा। लेकिन मैं एक बार फिर आखिर बता दूँ, ये जो नई पॉलिसी आई है इसमें कई बातें अभी भी उतनी क्लियर नहीं है, तो मैंने सिर्फ सोचा है कि थोड़ा सा मेरे को जितना समझ में आता है मैं थोड़ा अपने नॉलेज आपको शेयर कर लूँ, और मेरा ये सिर्फ इंटरप्रिटेशन मात्र है, हो सकता है गलत हो, तो मैं ये चीज़ पहले क्लियर दूँ कि मेरे इंटरप्रिटेशन पे मत जाइए, आप अपना इंटरप्रिटेशन कीजिए, और आपको डाउट हो तो अपने जो भी ऑफिशियल वे में आप उसमें क्लेरिफिकेशन मांगिए। धन्यवाद। నేను అనుకుంటున్నా అందరికీ అర్థమైంది. అందరికీ శుభాకాంక్షలు. Good night.